नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं ITI के रिजल्ट को लेकर। जैसे कि जो ITI के कैंडिडेट्स हैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में, उन्होंने अपने एग्ज़ाम दे दिए थे, तो काफ़ी टाइम पहले उनके एग्ज़ाम कंप्लीट हो गए थे। तो फाइनली बहुत सारी मशक्क़तों के बाद आज यानी कि पिछली रात में उनका रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है, तो उनका रिज़ल्ट आ चुका है। लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पर ये हो रही है कि रिज़ल्ट में बहुत सारी खामियाँ भी हैं, तो उसको लेके जो स्टूडेंट है बहुत परेशान है, क्योंकि जिन्होंने अपना 2018 में एडमिशन लिया था ITI में, आप सोच लीजिए 2021 आ गया है अभी भी, अब कल जाके रात में उनका रिज़ल्ट आया है। बट अगर फिर भी उनके रिज़ल्ट में कोई दिक्कत होगी तो उन्हें और टाइम लग जाएगा, तो उन्हें तीन से चार साल पूरा लग जाएगा, यानी कि दो साल की ITI पूरे चार साल में कंप्लीट होगी। तो बच्चे बहुत परेशान हैं। तो इस बार भी कुछ रिज़ल्ट में ऐसा ही हुआ है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि 200 नंबर का जो पेपर होता है उसमें कुछ बच्चों के 206 नंबर आ गए हैं। तो इस तरह से बहुत अदर भी गलतियाँ हुई हैं, तो इसको लेके स्टूडेंट परेशान हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि अभी जो बच्चे रिज़ल्ट देखना चाह रहे हैं वो रिज़ल्ट देख ही नहीं पा रहे हैं। साइट जो है पूरी तरीके से क्रैश हो चुकी है, सब बच्चे परेशान हैं और किसी को जानकारी भी नहीं है करना क्या है, और ना ही जो बड़े लेवल पे लोग हैं उनको कोई जानकारी है। तो फिलहाल ये आज की न्यूज़ है, यहाँ पे बताया जा रहा है ITI 200 के पेपर में मिला 206 नंबर, यानी कि रिज़ल्ट घोषित हो गया है और रिज़ल्ट में काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ियाँ हैं, उसको लेकर यहाँ पर न्यूज़ चलाई गई है। तो यहाँ पर हमारे जो अभिषेक राज सर हैं, जिन्होंने यूट्यूब में यूट्यूब के वीडियो में बताया भी है कि क्या क्या गलतियाँ हैं, तो उसी की उसी के बिहाफ पे यहाँ पर सब लोगों को जानकारी मिल रही है। तो हम लोगों ने भी चेक किया तो रिज़ल्ट में कहाँ रिज़ल्ट में खामियाँ भी हैं, उसके अलावा साइट ओपन भी नहीं हो रही है। मेन प्रॉब्लम तो अब ये है कि साइट ही ओपन नहीं हो रही है, वो ज़्यादा दिक्कत कर रही है क्योंकि बच्चे अपना रिज़ल्ट ही नहीं देख पा रहे हैं। तो इस तरह से हमारे हमें लगता है कि जो इस इन सब चीज़ों को संज्ञान में लेना चाहिए कि जब साइट ही इतनी लो क्वालिटी की जो क्रैश की जा रही है इतने छोटे इतने कम अमाउंट पर ही, तो जब ज़्यादा रश होगा तो वो कुछ नहीं कर पाएगी। फ़िलहाल जब इस इस कंडीशन में जब वो क्रैश हो रही है तो अब हम क्या ही कहें। तो यहाँ पर एक साइट में सुधार भी होना चाहिए, जिससे कि एडमिशन के टाइम में या फिर रिज़ल्ट के टाइम में बच्चों को दिक्कत ना हो, क्योंकि काफ़ी बेकार, बहुत ज़्यादा बेकार यहाँ पर साइट है, चलती है, बच्चों को हमेशा प्रॉब्लम्स होती है। तो इसको लेकर जैसा जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर हम डायरेक्टली साइट पर क्लिक करते हैं। ये जो लिखा हुआ है मेरा, ये ITI की वेबसाइट की लिंक है। इस पर हम क्लिक करते हैं, ये देखो लिखा हुआ है N C V T M I dot G O V dot in, ये लिखा हुआ है, बट हम आ, ये ओपन नहीं हो रहा है। हमने क्लिक कर दिया है और ये बिल्कुल भी ओपन नहीं हो रहा है। कुछ टाइम बाद एरर लिख कर आ जाएगा और ये ओपन नहीं हो रही। मैं बार बार यही कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से, इस तरह से तो क्लिक कर रहा हूँ पहले और सिर्फ इतना ही हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे कुछ और भी डालता हूँ, खुद से डालता हूँ N C V T M I S dot G O V dot in, ठीक है फ्रेंड, और मैं क्लिक करता हूँ तब पर ये ऐसा ही रहेगा। मतलब साइट ओपन नहीं हो रही है, साइट पूरी तरीके से कहा जाए क्रैश हो गई है या बैठ गई है या बहुत ज़्यादा बिजी हो गई है। तो इस तरह की सस्ती साइट बनाने का क्या मतलब है? कोई भी सुधार नहीं किया जा रहा है ITI को लेकर। ITI के जो बच्चे उनका करियर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गर्त में जा रहा है। आप बताइए, दो साल के ITI अगर चार साल में भी ना हो पाए तो बच्चे लाइफ में क्या कर पाएंगे?
इससे अच्छा वो ITI करते ही नहीं। लेकिन ITI की डिमांड भी है और उसके साथ साथ ITI का जो सिस्टम है उसमें इतनी खामियां भी हैं, तो इन सब बातों पर भी हमें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। तो फ्रेंड यही नॉलेज इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास आज की इस वीडियो में, तो धन्यवाद।